हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains के IIT-JEE और NEET चैनल पे। जी आज हम बात करेंगे हमारी डीपीपी नंबर टू जो की थी एक्सेलरेशन और Equation Of Motion पे बेस्ड। वैसे यार देखो, चैप्टर जब हम पढ़ रहे थे एक्सेलरेशन वाला टॉपिक जब हम पढ़ रहे थे तो देखा कि यार ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेटेड था नहीं। Equation Of Motion आपने पढ़ी हुई है बचपन में भी, तो I think उम्मीद कर रहा हूँ ऐसा कि क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम आपको ज़्यादा दिक्कत आई नहीं होगी। बट फिर भी कुछ सवाल ऐसे थे जिनमें फंसने के चांसेस थे, तो उनका सॉल्यूशन आज मैं बताऊंगा, तो वो जरूर देखिए, वो फायदेमंद रहेगा आप लोगों के लिए, ठीक है। एनीवे चलो भाई, जो लोग मुझे नहीं जानते, मेरा नाम आशीष कपिलेश है। मैं पिछले छह सालों से जेईई एस्पिरेंट्स को पढ़ा रहा हूँ, मोर देन फिफ्टी थाउजेंड स्टूडेंट्स को अभी तक पढ़ा चुका हूँ। और ये जो मेरा एक्सपीरियंस है ये आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। आपको जो करना है वो ये है कि जो लेक्चर्स मैं यहाँ पे कवर करवा रहा हूँ, टॉपिक वाइज जो एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ, उनको नोट कीजिए। अपार्ट फ्रॉम this जो डीपीपीज मैं आपको करा रहा हूँ उनको भी आप सॉल्व जरूर कीजिए। अगर किसी डीपीपी में कोई क्वेश्चन में डाउट आता है तो उसका वीडियो सॉल्यूशन जैसे आज अभी देने वाला हूं उसको जरूर देखिए, वो इंपॉर्टेंट है बेटा। अपार्ट फ्रॉम this जो मैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस करा रहा हूं आप लोगों को, आपको खुद से सॉल्व करना है, वीडियो पॉज करके एक ट्राई खुद से भी देना है, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी अभी खुद से करिए आप लोग, एक बार ट्राई खुद से कीजिए, उसके बाद मैं उसका सॉल्यूशन तो बताता ही हूँ। देखो भाई, ये जो पूरा हमने पैटर्न डिजाइन किया ना, बहुत सोच समझ के किया है, और ये इस तरीके से हमने डिजाइन किया कि आप जब एग्जाम देने जाओगे ना लास्ट मोमेंट पे, तो आपको ज्यादा सोचना नहीं पड़ेगा उसके लिए। ये नहीं होगा कि यार सर भाई बहुत सारी चीजें रह गई, सर मैंने तो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ही नहीं करी, मैंने तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ही नहीं करे। तो ये सारी चीजें हम पहले ही कवर करवा रहे हैं ताकि लास्ट में जाके आपको ये समस्याओं का, क्या बोलते हैं उसको, समस्याओं को फेस ना करना पड़े, right. Yes, apart from this doubt solving sessions मैं लेके आ रहा हूं बेटा। लास्ट संडे मेरा डाउट सॉल्विंग सेशन था, आपने देखा होगा, लाइव सेशंस लेता हूं मैं वहां पे, ठीक है। Apart from this test papers वाला पार्ट अभी आपका शुरू हो जाएगा, तो चिंता भी बिल्कुल भी मत करना, ठीक है। चिंता की तो कोई बात ही नहीं है यहाँ पे, बस ये चीजें हैं जो मैं यहाँ बताता जा रहा हूं, उसको फॉलो करते हुए चलो, आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट है, कोई नहीं रोकेगा आपको, ठीक है। चलो भाई शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ। बोलता है the position x of a particle varies with the time as x equals to at square minus bt cube, the acceleration of the particle will be zero at what time? यार क्वेश्चन में बोला गया है कि जो डिस्प्लेसमेंट है पार्टिकल वो है at square minus का bt cube, और वो बोल रहे हैं किस समय एक्सेलरेशन जीरो होगा, वो टाइम बताओ जब एक्सेलरेशन जीरो होगा। तो मैंने पहले इसका डिफरेंशिएशन किया तो मुझे मिली वेलोसिटी। भाई पोजीशन का डिफरेंशिएशन करोगे तो वेलोसिटी मिलेगी ना, पोजीशन का डिफरेंशिएशन किया वेलोसिटी मिली। भैया ए कांस्टेंट होता है, टी स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू टी हो जाएगा, बी कांस्टेंट होता है, टी क्यूब का डिफरेंशिएशन थ्री टी स्क्वायर हो जाएगा, समझते हो मेरी बातों को। तो वेलोसिटी हो जाएगी टू ए टी, Minus three b t square. फिर से मैंने इसका डिफरेंशिएशन किया तो मुझे एक्सेलरेशन मिलेगा। अरे ऑब्वियसली बात है, वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन करके एक्सेलरेशन मिलता है। टू ए कांस्टेंट है, बाहर रह जाएगा, टी का डिफरेंशिएशन वन हो जाएगा, थ्री बी कांस्टेंट है, बाहर रह जाएगा, टी स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू टी हो जाएगा। बेटा ये एक्सेलरेशन मिल गया मुझे, मुझे क्या मिल गया? एक्सेलरेशन मिल गया है। It is your two a minus का सिक्स बी टी। उसने बोला है कौन से समय पे एक्सेलरेशन जीरो होगा, तो मैंने बोला यार एक्सेलरेशन को कर दो जीरो। उसने बोला ना at what time the acceleration of the particle will be zero, particle का एक्सेलरेशन जीरो कब होगा, तो मैंने बोला ठीक है टू ए माइनस का six b t equals to zero, two a equals to six b t, so t equals to a upon three b. क्या ये वाला आंसर सही रहेगा? देख लो जरा, a upon three b is the answer. चलिए बेटिक लगा लीजिए फटाक से, ठीक है। तो एक्सेलरेशन टू ए और यहाँ पे थ्री बी, तो फिर से टू आ गया, ओके चलो तो ये टू ए माइनस का बिल्कुल परफेक्ट परफेक्ट है, ठीक है। देखो भाई क्वेश्चन करने के बाद एक बार क्रॉस चेक जरूर कर लिया करो, कहीं तुमने गलती से भूले भटके में कुछ उल्टा सीधा तो नहीं लिख दिया है ना, क्योंकि क्वेश्चन हमारा वैल्यूएबल है, चार मार्क्स होते हैं क्वेश्चन के, ठीक है भाई। नोट किया सभी ने। अगला सवाल, In the above example, what is the average acceleration of the particle in the time interval of 1 to 3 seconds? भाई पिछला सवाल ले लो फिर से, और इस पिछले सवाल में एवरेज एक्सेलरेशन बताना है in the time interval of 1 seconds to 3 seconds. Sir जी यहाँ पे T1 जो है 1 सेकंड का हो जाएगा, T2 जो है वो 3 सेकंड्स का हो जाएगा, और अगर मैं यहाँ पे ध्यान लगा के देखूं so delta T will be T2 minus T1, यानी कि ये हो जाएगा 3 माइनस का 1 बोले तो 2 सेकंड्स। यहां तक तो सब बढ़िया था, कोई दिक्कत ही नहीं थी यहाँ पे तो। थी क्या कोई दिक्कत इसमें? नहीं थी सर। पोजीशन जो दे रखा था मुझे x, वो कितना दे रखा था? ए टी स्क्वायर माइनस का b t cube, A T square minus का बी टी क्यूब। मैंने एक बार डिफरेंशिएशन किया था इसका, तो मुझे इक्वेशन मिल गई थी कितनी, टू ए टी माइनस का थ्री बी टी स्क्वायर, तो वेलोसिटी मिल गई थी टू ए टी माइनस का थ्री बी टी स्क्वायर। वो एवरेज एक्सेलरेशन मांग रहा है आपसे। एवरेज एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है, पहली बात तो ये पता होना चाहिए। Average acceleration is delta v by delta t, v two minus v one upon t two minus t one. चलिए भाई साहब, t two minus t one तो आपने निकाल लिया, 2 सेकंड्स का है। डेल्टा वी कैसे निकालोगे? तो मैंने क्या किया, at t equals to 1 seconds, वेलोसिटी मिलेगी v1 वाली 2a into one minus का 3b into one. So velocity मिली 2a माइनस का 3b, ठीक है। तो टाइम जब 1 सेकंड का था तो वेलोसिटी मिली v1, जब टाइम हो जाएगा 3 सेकंड्स का वेलोसिटी होगी t2। चलो भाई लिखते हैं t2 को भी, at t2 equals to 3 seconds, v2 बनेगा 2a into 3 माइनस का 3b into 3 का square, 6a minus 81b, 3 3 nine three twenty seven, sorry it's 27, ठीक है। लो भाई 27b कर दिया मैंने। V1 आ गया है, V2 आ गया है, ये रहा एवरेज एक्सेलरेशन का फॉर्मूला। लिखना शुरू कर दें, आंसर बता देंगे क्या होगा। हम्म, अगले पेज पे चलो। Average acceleration comes out to be v2 minus v1 upon t2 minus t1। v2 की जगह पे, v2 की जगह पे लिखेंगे 6a minus 27b, 6a minus 27b divided by t2 minus t1। अरे है कहां जा रहे, t2 minus t1 कितना था, 2 था, 2 माइनस का v1 की जगह पे 2a minus 2a minus 3b, सही है। V2 की जगह 6a minus 27b minus का v1 2 minus b। चलो सॉल्व करते हैं। 6a minus 27b minus का 2a minus minus plus का 3b डिवाइड बाई 2, 6 में से दो गए चार, 4a और ये हो जाएगा माइनस का 27 प्लस का 3 माइनस का 24b divide by 2, 2a minus का 12b, ठीक है। तो this is your average acceleration, this is what average acceleration. So it comes out be 2a minus 12b। Option से मैच करते हैं, कहीं दिख रहा है क्या 2a minus 12b? ये रहा सर, मुझे दिख रहा है सी ऑप्शन में। सो मैं क्या बोलूं, C option is the correct one और नॉट? बिल्कुल सर करेक्ट। छाप लो जल्दी से क्वेश्चन नंबर 2, <clears throat> जल्दी से नोट कर लो, जल्दी से नोट कर लो। कर लिया नोट, ये भी नोट करो। अरे यार हो गया। बड़े अगले सवाल पे, the displacement of the particle is given by x equals to a naught plus a1 t by 2 minus a2 t square by 3. What is the acceleration? Double differentiation करेंगे और आंसर आ जाएगा। भाई साहब कहा गया था x equals to a naught है plus a1 t by 2 minus a2 t square by 3. हाँ हाँ हाँ, वेलोसिटी मिलती है dx by dt करके, डिफरेंशिएशन किया भैया डिस्प्लेसमेंट का, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो, A one by two बाहर आ जाएगा बिकॉज कांस्टेंट है, टी का differentiation one minus A two by three बाहर आ जाएगा और यहाँ पे टी स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू टी हो जाता है। वेलोसिटी की इक्वेशन बनेगी A one by two minus का two A two by three into T. ये वेलोसिटी की इक्वेशन आई है। वेलोसिटी का दोबारा डिफरेंशिएशन करेंगे तो एक्सेलरेशन मिलेगा, तो मैंने बोला एक्सेलरेशन चाहिए सो dv by dt कर दीजिए, d by dt of velocity a one by two minus का two A two T by three. हमने बोला डिफरेंशिएशन करो, कांस्टेंट का differentiation zero minus two A two by three, T का डिफरेंशिएशन वन आता है, एक्सेलरेशन है माइनस का two A two by three. नहीं दिखता है ना तुम लोगों को? अभी देखो दिख रहा है क्या? हाँ सर। कौन सा ऑप्शन मैच कराएं? माइनस का two A two by three वाला सर, माइनस का two A two by three, ये अपना सही आंसर है। <clears throat> समझ रहे हो बात को? छापना चाहते हो छाप लो जल्दी से। बढ़े आगे। अगला सवाल, A rifle bullet loses 1 by 20 of its velocity in passing through a wooden plank. The least number of planks required to stop the bullet is. बड़ा अच्छा सा सवाल है, सितारे चमका लें इस पे, सितारे चमका लीजिएगा प्लीज इस पे। एक राइफल बुलेट है जो कि एक प्लैंक से पास होती है तो वन बाय ट्वेंटी उसकी वेलोसिटी कम हो जाती है। ओहो, मतलब एक प्लैंक बना लेते, प्लैंक मतलब अरे लकड़ी का वो तुमने देखा है वो मार्शल आर्ट्स वाले ऐसे तोड़ते ना ये करके, वो जो लकड़ी का रखा होता है ना उसको तोड़ दे, वो प्लैंक है, है ना। तो क्या हुआ, हम तो मार्शल आर्ट्स जानते नहीं है, हमने क्या किया बंदूक से गोली चला दी और गोली चली वी स्पीड से। अब जब यहां पे ये प्लैंक को पार कर गई ना गोली, तो वन बाई ट्वेंटी वेलोसिटी उसका लॉस हो गया। भाई वेलोसिटी वन बाई ट्वेंटी लॉस होगी, इनिशियल वेलोसिटी अगर v थी तो फाइनल वेलोसिटी जो हो जाएगी ये हो जाएगी v minus v by twenty, nineteen by twenty v। देखा, इनिशियल वेलोसिटी अगर v थी तो final velocity v minus v by twenty, क्योंकि वन बाई ट्वेंटी वेलोसिटी लॉस हुई, लॉस मतलब माइनस नाइनटीन v by twenty. मान लीजिए इस वुडन प्लैंक का जो थिकनेस था वो था t, इस वुडन प्लैंक का थिकनेस हो गया t, यानी कि t डिस्टेंस चलने के बाद ये गोली t डिस्टेंस चलने के बाद उसकी स्पीड हो गई ये, तो कितना रिटार्डेशन हुआ? अरे भाई साहब स्पीड कम हुई है यार। मुझे एक बात बताओ, अगर स्पीड कम होती है तो रिटार्डेशन होता है ना, तो what about the retardation?
नहीं जानते सर कितना होगा। चलो कोई बात नहीं, मैं बताता हूं। V square equals to U square plus का two A S, nineteen by twenty V का whole square, this is the final velocity V square. और, और ध्यान से देखिएगा माइनस का two into A into T. भाई साहब यहाँ पे रिटार्डेशन है इसलिए माइनस का साइन लगा रहा हूं, रिटार्डेशन है इसलिए माइनस का साइन लगा दिया। और थिकनेस यहाँ पे देख लो आप कितना डिस्टेंस चली, T. So two A T is equals to V square minus nineteen by twenty into V का whole square. Two A T is equals to four hundred minus का नाइनटीन इंटू नाइनटीन कितना होता है, एटी वन, नाइन नाइन एटी वन होता है ना, नाइन नाइन नौ सत्रह नौ एक एक नौ सात सोलह, थ्री सिक्सटी वन, थ्री सिक्सटी वन बटा चार सौ। चार सौ में से तीन सौ इकसठ को माइनस किया तो थर्टी नाइन बना, सही है। Nine nine eighty one, nine one nine, नौ आठ सत्रह होते हैं, नौ आठ सत्रह लिख दिए, नौ और एक एक, ठीक है, बहुत बढ़िया। दस में से नौ गया एक, नौ में से छः गया तीन, थर्टी नाइन बाई चार सौ। सो टू एटी की जगह आप लिखेंगे thirty nine divide by four hundred V square. रुक जाओ जरा, देखो मैंने स्मार्ट वर्क किया। <clears throat> क्या स्मार्ट वर्क किया सर आपने? हमने स्मार्ट वर्क किया, हमने यहां पे इक्वेशन को 280 के फॉर्म में रहने दिया, क्योंकि रिटार्डेशन ए हम नहीं जानते कितना है, रिटार्डेशन ए हम नहीं जानते, थिकनेस टी हम नहीं जानते, इसलिए उसकी वैल्यू निकाल दी। ठीक है, अब ये तो एक सिंगल प्लैंक के लिए हुआ, ये सारी बातें चल रही थी due to single plank, due to single plank. सारी बातें क्यों हुई बेटा? सिंगल प्लैंक के लिए हुई है। उसने क्या बोला, कितने नंबर ऑफ प्लैंक रखूं जिससे कि बुलेट रुक जाए। हाय हाय हाय, कितने नंबर ऑफ प्लैंक्स रखूं कि बुलेट रुक जाए। आओ जरा देखें, ये पहला प्लैंक रखा हमने, बुलेट यहां पे आ रही थी बेचारी we speed से, ये एक और प्लैंक रख दिया मैंने यहाँ पे, एक और प्लैंक रख दिया मैंने, एक और प्लैंक रख दिया मैंने, एक और प्लैंक रख दिया मैंने, और ऐसे बहुत सारे प्लैंक रखे और यहां पे आके बेचारी बुलेट रुक गई। Let's say, let's say we have n number of planks. मान लीजिए मेरे पास n number of planks है बेटा, हर एक प्लैंक का थिकनेस t था, लेट से मेरे पास n number of planks थे और हर एक प्लैंक का थिकनेस जो था वो t था, तो टोटल थिकनेस डिस्टेंस कितना होगा? nt। Let we have n number of planks, मान लीजिए n number of planks है, since thickness of each plank is T, therefore total thickness of n planks, total thickness of n planks is nt। तो देखो ये जो डिस्टेंस है nt है। अब कहानी में ट्विस्ट आया है, अब हमारी बुलेट जो कि v speed से चल रही थी, डिस्टेंस ट्रेवल किया nt का और फाइनली रेस्ट पे आ गई। सो इक्वेशन लगाया v square equals to u square plus का टू ए एस। सर यहाँ पे final velocity zero equals to initial velocity v का स्क्वायर प्लस का two a into distance n t. सही है सर, यहाँ पे रिटार्डेशन हो रहा है इसलिए माइनस का साइन लगाओगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा हमें भी देखने में, तो माइनस का साइन लगा दिया। So v square equals to two a n t, तो n equals to v square by two a t. Number of planks find करने थे, v square by two a t. जरा आप मुझे बताएंगे क्या टू ए टी का वैल्यू पहले निकाल चुके हैं आप लोग? टू ए टी का value thirty nine v square by four hundred होता है, लिख दूं क्या यहाँ पे? टू ए टी का value thirty nine by four hundred v square, तो v square divide by thirty nine by four hundred v square, v square से we square मर जाएगा, एन का वैल्यू बनेगा चार सौ बटा थर्टी नाइन। सॉल्व करें, चार सौ थर्टी नाइन वन जा थर्टी नाइन। हम्म, अब क्या करें, टेन से कर देते सीधा ही। हाँ चलो भाई, अब डॉट लगा दो, जीरो आ जाएगा। फिर थर्टी नाइन को टू से करें क्या, नाइन टू से एटीन, थ्री टू सिक्स सेवन, हाँ टू से कर लेते हैं, बाई टू, थ्री से भी हो जाएगा, thirty nine three nine three twenty seven ज़्यादा हो जाएगा, टू से होगा। तो इसको सॉल्व करेंगे बेटा, सो टेन पॉइंट टू आ रहा है। अब देखो दिक्कत क्या है ना कि जब आपने इसको सॉल्व किया तो आंसर आया टेन पॉइंट टू, यानी ऐसे टेन पॉइंट टू प्लैंक्स तो रख नहीं सकते, मतलब कि यहां पे हमारा जो आंसर होगा टेन तो नहीं है, टेन से तो ज्यादा है, तो फिर क्या लें सर, टेन पॉइंट टू बोला है, इसको अप्रोक्सीमेटली आप इलेवन लिख लेना, ठीक है। टेन पॉइंट टू जो दे रखा है इसको अप्रोक्सीमेटली आप इलेवन लिख लेना, तो आपका आंसर मैच करेगा फिर इसमें। देखो भाई क्या होता है ना, प्लैंक्स रखे थे हमने, बहुत सारे प्लैंक रखे, ऐसे हमने बहुत सारे प्लैंक रखे, एक बोल रहे हैं टेन प्लैंक्स तो हो गए, दस प्लैंक तो हो गए, लेकिन नहीं वो टेन पॉइंट टू बोल रहे हैं। बेटा टेन पॉइंट टू नहीं होगा, फिर अगला डेसिमल ग्यारह डिजिट जो होता है ग्यारह होता है, क्योंकि प्लैंक पूरा होगा, आधा प्लैंक नहीं होता है कभी, है ना। प्लैंक अगर रखोगे तो पूरे प्लैंक को रखोगे ना, ऐसा तो नहीं आधा काट के रख दिया हमने, लो सर <laughs> नहीं, ऐसा नहीं होता है। इसलिए जब टेन पॉइंट टू आया ना तो आप अगली डिजिट पे चले जाना। जब भी आपको ऐसे नंबर किसी चीज के काउंटिंग की बात आए ना बेटा, सो आपका अगर आंसर डेसिमल में आ रहा है, काउंटिंग के केस में अगर आपका आंसर डेसिमल में आ रहा है तो आप अगले इंटीजर पे शिफ्ट हो जाया कीजिए, वही आपका आंसर होगा। सो टेन पॉइंट टू आ रहा था, अगले इंटीजर पे शिफ्ट हो गए, इलेवन हो गया। कैसे भी दिमाग लगा सकते हो, चार सौ बटा चालीस करोगे आंसर टेन आएगा, लेकिन ये थर्टी नाइन है, मतलब आंसर टेन से तो बड़ा है, टेन से बड़ा आंसर मतलब ग्यारह ही हो सकता है फिर वो सबसे नियरेस्ट वाला। तो ऐसे दिमाग लगा सकते हो चाहो तो, बट इतना ध्यान रखना कि अगर किसी नम, किसी का नंबर आपको बताना है और आंसर आपका डेसिमल में आ रहा है तो आप अगले इंटीजर पे छलांग लगा दीजिए। टेन पॉइंट टू आ रहा है तो अगला इंटीजर ग्यारह होता है, ग्यारह पे छलांग लगा देंगे हम लोग। बोला मैंने, अच्छा सवाल है, सितारे चमका लेना, नोट करना। ये सारी काम हमने सिंगल प्लैंक के लिए किया था, ये पूरी पिक्चर जो डिफाइन करी थी सिंगल प्लैंक के लिए की थी। टी यहाँ पे बेटा टाइम नहीं बल्कि थिकनेस है प्लैंक का, ठीक है, तो डोंट गेट कंफ्यूज, नोट कर लो जल्दी से, फिर आगे बढ़ेंगे हम लोग। फिर अब हमने एन प्लैंक्स को लगाया यहाँ पे, क्योंकि देखो उसने बोला कितने प्लैंक्स की रिक्वायरमेंट है बुलेट को रोकने के लिए। मैंने भाई बुलेट अगर रोकना ही चाहते हो तो एन नंबर ऑफ प्लैंक्स लगा लीजिए। एन नंबर ऑफ प्लैंक्स लगाया, हर एक प्लैंक का थिकनेस है T, so total thickness of N planks will be N T, मतलब ये एन टी डिस्टेंस को चलेगा। तो देखो वहां पे डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट जो था एस, उसकी जगह एन टी। बेटा यहाँ पे रिटार्डेशन हो रहा था, माइनस का साइन लगा दिया, सॉल्व करा हमने, will get the answer eleven. खत्म कहानी। छाप लो जल्दी से इसको, छाप लिया सभी ने, बड़े आगे, इधर आओ भाई। अगला सवाल देखेंगे, if a body start from the rest and travels 120 centimetre in the sixth second, what is the acceleration? बेटा इस बात को समझो कि यहां पे लिखा है सिक्स्थ, यानी कि एस एनथ वाला फॉर्मूला लगेगा यहां पे। अगर वो बोलते हैं ना सिक्स्थ, मतलब एस एनथ वाला फॉर्मूला लगेगा। सो एस एनथ का फॉर्मूला जो था आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूं, u plus A by two. मैंने पूरा डिराइव करा है ये फॉर्मूला, याद है आपको? हाँ सर, वो मांग रहा है एस सिक्स्थ और इनिशियली वो रेस्ट पे था, body start from the rest, मतलब initial velocity zero plus A by two, two into six minus का वन, ए बाई टू इंटू ये six to twelve minus one, eleven होता है बेटा। कितना डिस्टेंस चला है वो 120 सेंटीमीटर, तो 120 सेंटीमीटर है, मीटर में कन्वर्ट करेंगे, 100 से डिवाइड किया सर, टू से 60 टाइम्स मर जाएगा, सिक्स से सिक्स हो गया खत्म, और यहां से अगले पेज यहां पे कर देता हूं, तो six by ten equals to eleven A, A का value six by one one zero.
मीटर पर सेकंड स्क्वायर। चलिए भाई सॉल्व कर लीजिए। ये सिक्स हो गया, इलेवन डॉट लगाया जीरो, इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव होते हैं बेटा, फिर से फाइव लगेगा, जीरो है, इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर, तो ए का वैल्यू बनेगा zero point zero five four metre per second square. Calculation की बातें हैं, कोई ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं है इसमें। Zero point zero five four metre per second square. आए हाय हाय गलती कर दी, क्या करें अब, माफ करो मुझे, मैं थोड़ा भावनाओं में बह गया था, है ना, पता नहीं क्यों ऐसे फ्लो फ्लो में चला गया मैं, है ना, जैसे वो गुस्से में इधर उधर निकल जाता है, मैं थोड़ा पढ़ाने में इधर उधर निकल गया। ठीक है, समझ गया मैं, मैंने गलती करी थी, ऑप्शन मैच नहीं कर रहा था। चलो आ जाओ। हम्म, अब ठीक है, अब गुस्सा नहीं होना, नहीं सर बिल्कुल, अब क्यों गुस्सा होंगे आपसे, अब तो सही किया है। हम्म भाई सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लेना, ठीक है, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लेना। Your answer will be zero point two one. Two one वाला ऑप्शन दिख रहा है तुम लोगों को? टू वन वाला ऑप्शन दिख रहा है? हाँ सर दिख रहा है, C option is the correct one. तो zero point two one eight metre per second square, this is your final answer, जो कि मुझे मिलता है थर्ड ऑप्शन में। छाप लो जल्दी से, कर लिया नोट सभी ने। बढ़े अगले सवाल पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स हमसे कहता है, a passenger is standing d metre away from a bus. The bus began to move with a constant acceleration a away from him. To catch the bus, the passenger runs at a constant speed v towards the bus. The minimum speed of the passenger so that he may catch the bus will be. भाई कितनी स्पीड से चलना चाहिए पैसेंजर को, क्या कहते हो तुम लोग? हाँ अब सही है, दिख रहा है बढ़िया, मस्त। भाई एक आदमी यहां खड़ा है एक बस से डी डिस्टेंस पे, बस है यहां पे जो चलना शुरू हो गई है, ठीक है। The bus began to move with the constant acceleration a, ये बस ए एक्सेलरेशन से चल रही है, ये बस अभी रेस्ट पे थी पहले। जो आदमी जो डी डिस्टेंस पीछे था वो कांस्टेंट स्पीड से भागने लगा, बस एक्सेलरेट कर रही है, ये कांस्टेंट स्पीड से भागने लगा। The minimum speed of the passenger so that he may catch the bus, तो भाई वो कांस्टेंट स्पीड कितनी हो सकती है, मिनिमम स्पीड बता दीजिए, हम खुश है उसमें।
ओके, तो ही मे कैच द बस, तो उसको बस कैच करवानी पड़ेगी हमें, है ना। हम चाहते हैं कि वो बस कैच कर ले, ठीक है। तो लेट से आफ्टर टाइम टी ये आदमी बस को कैच कर लेता है। ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप सोच लो पहले कि उसने बस को कैच कर लिया। So let the man, the passenger catches the bus after time T. T time के बाद वो पैसेंजर बस को कैच कर लेता है। बेटा अगर टी टाइम के बाद बस को कैच कर लिया पैसेंजर ने, तो उस टाइम में, उस टाइम पे क्या होगा? ये रहा पैसेंजर, ये रही वो बस। अरे यार यहां पे नहीं बनेंगे, इसी को थोड़ा आगे एक्सटेंड कर दूं मैं, ठीक है। एक जगह ऐसी आएगी जहां पे पैसेंजर ने बस को पकड़ लिया, मतलब ये जगह होगी यहां पे जहां पे वो पैसेंजर बस के अंदर चढ़ गया, मतलब बस को उसने पकड़ लिया। बेटा टी टाइम के बाद पैसेंजर ने बस को पकड़ लिया, टी टाइम के बाद पैसेंजर ने बस को पकड़ लिया। इस टी टाइम के अंदर बस ने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया मान लीजिए वो एक्स है। इस टी टाइम के अंदर जो बस ने डिस्टेंस ट्रेवल किया वो मान लीजिए एक्स है, तो पैसेंजर ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया होगा फिर? हाँ, in T time the passenger catches the bus, और इस टी टाइम पे बस ने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया वो एक्स है, तो पैसेंजर कितना करेगा? पैसेंजर करेगा d plus x at time t. तो ए टी टाइम के अंदर जो बस ने डिस्टेंस ट्रेवल किया वो है एक्स है, तो पैसेंजर को जो डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा वो डी प्लस एक्स होगा। तो लिखे यहां पे since passenger catches the bus, ये लिख देता हूं, since passenger catches the bus, therefore their displacement in time t must be same. क्या बात है सर, क्योंकि पैसेंजर ने बस को पकड़ लिया तो जो बस का और पैसेंजर का डिस्प्लेसमेंट है इन टाइम टी वो सेम होगा। तो मैं क्या बोलूं, हम्म, डिस्टेंस या फिर displacement of the passenger equals to displacement of bus. चलो भाई वन डी मोशन है, डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट में कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। वन डी मोशन है, डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट में कंफ्यूज मत हो जाना। मैं डिस्टेंस लिख देता हूं यहाँ पे, नहीं तो फिर पैसेंजर ने डिस्टेंस ट्रेवल किया है लेट्स से S1, बस ने डिस्टेंस ट्रेवल किया है x। पैसेंजर ने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया है वो है S1 और बस ने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया वो है S2। तो एक बात बताओ मुझे, d plus x equals to half A T square, ऐसा लिखूं क्या? D plus x distance travel by the passenger equals to displacement of the bus which is your half A T square. आदमी का जो डिस्टेंस था उसके लिए फॉर्म लिखते हैं। चलो एक काम करते हैं, इसको ऐसे लिखते हैं S1 equals to x, ऐसे लिखते हैं S1 equals to x, ठीक है सर। आदमी ने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया वो है S1 और जो बस का डिस्टेंस हुआ वो है x। आदमी ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, d प्लस एक्स। चलो भाई इसको अगले पेज पे लिखते हैं। Also S1 equals to d plus x, x equals to half A T square, क्योंकि बस का जो डिस्टेंस था वो ये था। S1 equals to v into t। हाँ ये कैसे आया सर? अरे आदमी है कांस्टेंट स्पीड से चल रहा है तो आदमी का distance equals to speed into time, bus का डिस्प्लेसमेंट हाफ ए टी स्क्वायर, तो S1 की जगह vt equals to d plus half A T square, ऐसी बातें लिखें क्या, सोच लो जरा। तो पहले क्या किया था हमने, पहले क्या S1 equals to x, x तो था वो हाफ ए टी स्क्वायर था, S1 था d प्लस एक्स, ठीक है। तो S1 equals to d plus x था, तो ये लिख दिया मैंने, ठीक है। अब जरा देखो क्या स्पीड हो सकती है, t को इक्वेट सॉल्व करना है, क्वाड्रेटिक बन रहा है, t को सॉल्व करो, देखो v का क्या वैल्यू आता है इसमें। नहीं हुआ कोई बात नहीं, चलो मैं बताता हूँ। देखो यार two V T equals to two D plus का ए टी स्क्वायर, तो ए टी स्क्वायर ये माइनस का टू वी टी इधर आ जाएगा, प्लस का two D equals to zero. देखो यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनती है टी में, यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनती है टी में, ठीक है। तो टी में एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन लगती है, तो इसको सॉल्व करने के लिए श्रीधराचार्य मेथड लगाते हैं। T equals to minus of minus का two V plus minus under root of V square. देखो टू वी का स्क्वायर फोर वी स्क्वायर हो जाएगा ये, माइनस का फोर इंटू ए, ए कितना है, ए ही है सर, और सी कितना है बेटा, टू डी है, so two D divided by two A. So बेटा टी का इक्वेशन बनता है माइनस का टू वी और सॉरी प्लस का two V plus minus under root of four V square minus का एट ए डी। कुछ माइनस में तो नहीं ना, नहीं।
बेटा टाइम के लिए हमारे पास दो रूट्स आ रहे हैं, अब ध्यान से सुनना, इसमें मैथ्स लगती है फिर, ठीक है। मैं ये बात जानता हूं कि टाइम रियल होता है हमेशा, मैं जानता हूं टाइम टी जो होता है बेटा वो रियल होता है हमेशा, और रियल रूट्स के लिए हमें क्या चाहिए होता है, रियल रूट्स के लिए कंडीशन होती है कि under root of four v square minus eight A D, under root में जो ये बातें लिखी है वो ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए, मतलब पॉजिटिव होनी चाहिए। हम जानते हैं टी जो टाइम है बेटा वो रियल होता है, टाइम जो होता है वो रियल होता है, मतलब इसके रूट्स जो आएंगे वो रियल होने चाहिए, और रियल रूट्स के लिए ये जो अंडर रूट में बातें लिखी है इसको पॉजिटिव होना चाहिए, क्योंकि अगर ये पार्ट नेगेटिव हो गया तो बेटा under root of negative imaginary होता है, अंडर रूट के अंदर नेगेटिव इमेजिनरी होता है। तो मैं चाहता हूं कि अंडर रूट में जो बातें लिखी हैं वो ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए, जीरो भी हो सकती है, नॉट अ प्रॉब्लम, ठीक है, जीरो भी हो सकती है, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू जीरो। तो मैं मिनिमम वाली बातें कर रहा बेटा, तो मैं यहां पे जीरो ले लेता हूं फॉर द मिनिमम वेलोसिटी, इसको मैंने जीरो ले लिया फॉर मिनिमम वेलोसिटी। हाय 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 क्या हो गया ये, चलो for minimum speed, so four v square equals to eight A D, तो v इक्वल्स टू हो जाएगा under root of two A D. बेटा मिनिमम स्पीड कितनी होनी चाहिए, under root of two A D, under root of two A D, under root of two A D, C option. समझ रहे हो बात को? ये पैसेंजर है, ये बस चलना शुरू हो गई, एक्सेलरेट करने लगी, पैसेंजर कांस्टेंट स्पीड से भागा बस को पकड़ने के लिए, किसी टाइम टी पे उसने बस को पकड़ लिया। इस समय में बस ने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया वो है एक्स, पैसेंजर ने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया वो है डी प्लस एक्स। तो यहां पे मैं लिख देता हूं, ये इसको करेक्ट करता हूं, ये कंफ्यूज करेगा नहीं तो तुम लोगों को, इसको करेक्ट करता हूं, distance travelled by passenger, distance travelled by passenger वो है d plus x, also it is equals to v t. Distance travelled by bus वो है x which is equals to half A T square. तो x को यहां उठा के रख दीजिए और फिर सॉल्व कीजिए, आपको आंसर मिलेगा बेटा, है ना। यहां पे देखो, distance travelled by the person d plus x, distance travelled by the bus सारी पिक्चर सामने तुम्हारे, ठीक है। नोट कर लो इसको भी यार, यहां से नोट करना स्टार्टिंग से ये वाला पार्ट। क्वेश्चन अच्छा था, चाहो तो सितारे चमका लो। आगे जाके मैं रिलेटिव मोशन पढ़ाऊंगा, रिलेटिव से और आसान हो जाएगा क्वेश्चन। आगे चल के रिलेटिव मोशन पढ़ेंगे, उससे और आसान हो जाएगा ये क्वेश्चन फिर, ठीक है। अभी फिलहाल तो इतना नोट करो, कर लिया नोट सभी ने, बढ़े आगे अगले सवाल पे। A truck start from the rest with an acceleration of 1.5 meter per second square, while a car 150 meter behind starts from rest with an acceleration of 2 meter per second square. How long will it take before both the truck and the car to be side by side? And how much distance is traveled by each? बेटा सिंपल से फिर से पुराना वाला जो क्वेश्चन था उसी पे बेस्ड है। क्या बोल रहे हैं कि एक ट्रक है जिसने चलना शुरू किया, तो दिस इज योर ट्रक, है ना। अब देख लेना है तुम, थोड़ा भावनाएं समझना। सर ये तो जीप लग रही है, कोई बात नहीं। ट्रक ने चलना शुरू किया है with an acceleration of 2 metre per second square, with an acceleration 1.5 metre per second square. बेटा एक गाड़ी है जो कि इस ट्रक के पीछे थी, कितनी, 150 मीटर पीछे थी। इसने भी चलना शुरू किया with an acceleration of 2 metre per second square. ये गाड़ी जो है ट्रक से 150 मीटर डिस्टेंस पीछे थी। आपको बताना है वो time, how long will it take, how long will it take मतलब वो टाइम बताइए जब ये कार और ये ट्रक साइड बाय साइड मतलब पैरेलल आ जाएंगे बिल्कुल। मतलब ये ट्रक यहां पे होगा बेटा और ये कार यहां चल रही होगी, ठीक है। तो आपको वो टाइम बताना है जब ये कार और ये ट्रक साइड बाय साइड हो जाए। हाँ, तो आपको वो टाइम बताना है जब ये दोनों कार और ट्रक साइड बाय साइड आ जाए। तो फिर से वही पुराना कॉन्सेप्ट लगाएंगे, क्या बोलेंगे, let at any time t, let at any time t car and truck are side by side, car and truck are side by side. किसी टाइम टी पे कार और ट्रक जो है बेटा वो साइड बाय साइड आ गए। इस टाइम में ट्रक ने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया वो हो जाएगा बेटा हाफ ए टी स्क्वायर, क्योंकि ट्रक रेस्ट से चलना शुरू किया था, ठीक है। Car truck starts from the rest with an acceleration of 1.5 metre per square. Car ने भी रेस्ट से चलना शुरू किया था, तो कार जो डिस्टेंस ट्रेवल करेगा वो हाफ, ट्रक के एक्सेलरेशन को मैं ए लिख देता हूं, कार के एक्सेलरेशन को मैं ए डैश लिख देता हूं, तो half A dash T square.
ट्रक के एक्सेलरेशन को मैंने ए लिख दिया है बेटा, और कार के एक्सेलरेशन को मैंने लिख लिया है ए डैश। तो distance travelled by the car is half A dash T square, distance travelled by the truck is half A T square. आपको वो टाइम बताना है जब वो साथ बाय साइड हो जाए। आप भी जानते हो that the distance travelled by the car is 150 plus distance travelled by the truck. Distance covered by car equals to 150 plus distance covered by truck. So it can be written as half a dash t square equals to 150 plus half a t square. Let's solve this on the next page. अगले पेज पे इसको सॉल्व करते हैं। तो half a dash t square equals to 150, half a dash t square equals to 150 plus half a t square. Half of a dash कितना था 2 into t square is equals to 150 plus half into 1.5 t square. Sir ये आप हाफ ए टी स्क्वायर कहां से लेके आ रहे हो? ये हाफ ए टी स्क्वायर कहां से आ रहा है भाई? S equals to U T plus half A T square वाले फॉर्मूले से। ये इनिशियल वेलोसिटी जीरो है ना बेटा, तो S equals to half A T square होता है। फिर जानते हो ना ये वाली बातें, तो जानते हो ना ये वाली बातें। टू से टू मर गया बेटा, so T square equals to 150 plus I one five by ten twenty है ना टी स्क्वायर। अब क्या करें सर, काट दो, काट दो है ना, इसको इधर ले आ, हाँ इसको दे दो। टी स्क्वायर माइनस का 15 T square by twenty is equals to 150, 20 T square minus का 15 T square by twenty is equals to 150। अरे ये 15 टी स्क्वायर इधर आ जाएगा तो टी स्क्वायर माइनस का 15 T square by 20, 5 T square by 20, 5 T square by 20 is equals to 150। 5 से 30 times T square comes out be 600, T का वैल्यू बनेगा 10 under root of 6 seconds. Root six कितना होगा 2.3, देख लेते हैं सर, 5.29 हो रहा है सर ये तो। चलो भाई 2.4 इंटू 2.4 करते हैं, 16 4 8 9, हाँ 5.76 लगभग लगभग 2.4, लगभग लगभग 2.4, approximately 2.4। So t equals to approximately 10 into 2.4, यानी कि लगभग लगभग 24 सेकेंड्स का टाइम लग रहा है यहाँ पे। अप्रोक्सीमेटली 24 सेकेंड्स, अप्रोक्सीमेटली 24 सेकेंड्स कहां मिल रहा है? अप्रोक्सीमेटली 24, ये रहा sir third option, approximately 24 seconds. मैं एग्जैक्ट आंसर नहीं बोल रहा हूं बेटा, मैं अप्रोक्सीमेटली बोल रहा हूं, क्योंकि रूट सिक्स का आंसर अप्रोक्सीमेटली वैल्यू मैंने 2.4 लिया है, और अगर मैं यहां पे वैल्यू अप्रोक्सीमेट वाला लेता हूं, यानी एग्जैक्ट वैल्यू ना लेके उसके नियर बाई वैल्यू लेता हूं, तो आंसर भी एग्जैक्ट नहीं आके नियर बाई आंसर आएगा। भाई ये अप्रोच कैलकुलेशन को आसान करने के लिए है, क्योंकि एग्जाम में जब आपको कैलकुलेशन करनी होगी तो कहां कैलकुलेटर लेके बैठोगे, क्या करोगे, उससे तो बेटर है ना अप्रोक्सीमेटली सॉल्व करो इसको। सो 24 सेकेंड्स आपको यहां दिख रहा है 24.5 सेकेंड्स, ये आपका आंसर हो जाएगा। अगला सवाल उसने पूछा है how much distance is travelled by each. भाई साहब अब टाइम आपके पास आ चुका है 10 अंडर रूट ऑफ 6 है ना, तो आप इसमें पुट कीजिए, इसमें पुट कीजिए, तो आप डिस्टेंस निकालेंगे दोनों की वजह से। नहीं कर पाओगे अब। Distance travelled by the car, distance covered by car, half A dash T square, half into two into six hundred, it's 600 meter. Distance covered by truck, by truck, it's half AT square, half into 1.5 into 600, point हटाया, जीरो आया, जीरो से जीरो मारा, थ्री से तो क्या 450 meter. In the same time, in the same time, distance covered by the car is 600 meter, distance covered by the truck is 450 meter. देखो दोनों में अंतर 150 मीटर का आ रहा है आज भी। मतलब जो ट्रक था वो कम डिस्टेंस चला, जो कार है वो ज्यादा डिस्टेंस चली, तभी तो उसने ओवरटेक किया ट्रक को। समझ गए बात को सभी लोग? लिखना चाहते हो लिख लो भाई जल्दी से, छाप लो इसको, खत्म करो इसको यार फटाफट से, सोचने वाली तो बात ही नहीं। लिख लिया है? ये भी लिख लो यार, ये भी लिख लिया, ये भी लिख लो यार, ये भी लिख लिया। अरे वीडियो पॉज करके किया करो नोट। चलो भाई अगला सवाल, If the velocity of the particle is 10 plus 2t square meter per second square, oh, sorry, meter per second, then the average acceleration of the particle between 2 seconds and 5 seconds. What is the average acceleration of the particle between Two seconds and five seconds. चलो भाई बहुत बढ़िया, अच्छा सवाल है। V equals to ten plus two t square है, तो टी वन जो है वो टू सेकेंड्स का है और टी टू जो हो जाएगा वो फाइव सेकेंड्स का है। तो मैं इन पे वेलोसिटीज भी निकाल लेता हूं। V one which is comes to be ten plus two into two का स्क्वायर, ये बन जाएगा बेटा फोर टू एट, अट्ठारह मीटर पर सेकेंड। फिर फाइव सेकेंड्स पे वेलोसिटी निकाली मैंने, ten plus two into five का स्क्वायर, ये सिक्सटी मीटर पर सेकेंड आ जाएगा। आ गया वेलोसिटी दोनों टाइम पे, है ना। टू पुट किया, two two four, two eight, ten plus eight, अट्ठारह मीटर पर सेकेंड। फाइव पुट किया, twenty five into two fifty, twenty five two fifty plus ten, sixty होता है। उसने मांगा है एवरेज एक्सेलरेशन। बेटा एवरेज एक्सेलरेशन होता है v delta v by delta t, v two minus v one upon t two minus t one. V two कितना सिक्सटी, वी वन कितना अट्ठारह, टी टू कितना है पांच, टी वन कितना है दो। सॉल्व किया, आई थिंक ये फोर्टी टू बन रहा है क्या, फोर्टी टू बन रहा है क्या, देख लो यार। सिक्सटी माइनस का अट्ठारह, दस में से आठ गया दो, पांच में से गया चार, फोर्टी टू बाय थ्री। आ गया answer fourteen metre per second square. क्या मैं आंसर बोल दूं डी ऑप्शन करेक्ट होगा हमारा? बिल्कुल। एवरेज एक्सेलरेशन है 14 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, बोल दूं क्या डी ऑप्शन करेक्ट होगा हमारा? देख लो भाई जल्दी से, देख लो जल्दी से, समझ आ गई? उसने बोला टू सेकंड्स और फाइव सेकंड्स के बीच में बताइए क्या एवरेज एक्सेलरेशन होगा। मैंने बोला भाई पहली बात तो ये बताओ कि टू सेकंड्स पे वेलोसिटी कितनी, फाइव सेकंड्स पे वेलोसिटी कितनी, ये पता चल गया तो एवरेज एक्सेलरेशन का फॉर्मूला था, लगाया 14 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, आंसर आया। This is your question number eight completed. बढ़ते हैं अगले सवाल पे, क्वेश्चन नंबर नाइन पे आते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोलता है? A particle starts from rest and moving along a straight line travels 19 metre in the 10th second. The acceleration of the particle is given by. बेटा स्टार्टिंग से चल रहे हैं और दसवें सेकंड में, टेंथ सेकंड बोला है उसने, it is S tenth, 19 metre है। What is the acceleration of this particle, ये आपको बताना है। पार्टिकल का एक्सेलरेशन क्या होगा। यार एस एनथ का फॉर्मूला मैं जानता हूं, it is nothing but u plus a by two, two n minus का वन। रेस्ट से चलना शुरू किया, दैट मींस you हो गया जीरो और एस एनथ का फॉर्मूला रह जाएगा a plus a by two, two n minus का वन।
अगर हम बात करें एस टेंथ की, so it comes out be A by two, two into ten minus का वन, सॉल्व किया ए बाई टू इंटू उन्नीस, यहां पे क्या है ये उन्नीस ही है भाई। देखो ना क्वेश्चन में बोला है एस टेंथ कितना नाइनटीन, मैं नाइनटीन पुट किया, नाइनटीन से नाइनटीन मर जाएगा, एक्सेलरेशन आ जाएगा आपका टू मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है, उम्मीद करता हूं समझ आया होगा। B option is the correct one. S tenth कितना है नाइनटीन मीटर, एस एन एथ का फॉर्मूला लगाया भैया, रेस्ट पे था यू जीरो हो जाता है, एस एन एथ का फॉर्मूला ये रह गया। एस टेंथ की बात कर रहा है, S tenth equals to A by two, two into ten minus one, S tenth कितना nineteen, A by two, twenty minus one nineteen, nineteen से नाइनटीन ए का वैल्यू टू। क्या है इसमें? कुछ भी नहीं है ना, समझते हो ना बात को तुम लोग। अगले सवाल पे बढ़े, क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है हमसे? A particle in uniform accelerated motion travels A, B, C distance in xth, yth and z second of its motion respectively. Then A y minus z plus B z minus x plus C x minus y is equals to कितना होगा? सवाल में क्या बोला है? Distance accelerated travels A B C distance in the x y, ठीक है भाई। एस एन एथ का फॉर्मूला जानते हैं आप लोग, u plus N A by two, two N minus one. देखो यार यहाँ पे ए मत लिखना क्योंकि एक्सेलरेशन जो है वो आप कंफ्यूज हो जाओगे। एक्सेलरेशन को मैं कैपिटल ए लिख देता हूं इस पर, ठीक है, एक्सेलरेशन को कैपिटल ए लिख देता हूं। तो बेटा एक्स डिस्टेंस में, एक्स टाइम में u plus acceleration by two, two x minus का वन, ये ए हो जाएगा बेटा u plus capital A by two, two x minus का वन, ये ए हो गया। फिर हम बात करेंगे एस वाई की, यानी कि वाइथ सेकंड में कितना डिस्टेंस हुआ, u plus capital A by two, बेटा कैपिटल ए एक्सेलरेशन के लिए होगा टू वाई माइनस का वन, क्वेश्चन में बोला था ये बी हो जाएगा, it is your u plus A by two, two y minus का वन, ये हमारी सेकंड इक्वेशन हो जाएगी, ये हमारी पहली इक्वेशन। समझ रहे हो? एस एन एथ का फॉर्मूला है, लेकिन उसमें एन की जगह एक्स है, वाई है, जेड है, तो एन की जगह एक्स पुट किया, एन की जगह एक्स पुट करोगे तो डिस्टेंस है ए, तो इसको ए के बराबर किया, एन की जगह वाई पुट किया तो डिस्टेंस था वो बी, मैंने पुट किया, बाकी सारी कहानी वही चल रही है फॉर्मूले में। अब जेड सेकंड में है ना, जेड सेकंड में u plus capital A by two, two z minus का वन, ये बेटा सी के बराबर हो जाएगा, u plus capital A by two, two z minus का one, this is your equation number third. क्या मुझे ए बी सी तीनों की वैल्यू पता है? क्या मैं इस इक्वेशन में पुट करूं क्या ए बी सी की वैल्यू, तो मेरा काम बन जाएगा। आओ जरा देखते हैं, ए वाई माइनस जेड, ए वाई माइनस का जेड, फिर plus B Z minus X plus B Z minus का x plus C x minus का वाई, यही होगा एक्स माइनस का वाई। इसको सॉल्व करते हैं बेटा। हम्म, ए की जगह u plus capital A by two, two A, two x minus one into y minus का जेड। चलो भाई सॉल्व करना शुरू करें। हाँ सर सॉल्व करना शुरू करते हैं। ओके चलो भाई ओपन करते हैं ब्रैकेट्स को, बड़ा लंबा जाएगा ये क्वेश्चन। ये हो जाएगा ए एक्स माइनस का ए, ये हो जाएगा वाई माइनस का जेड, ये हो जाएगा u plus A Y minus का ए, ये हो जाएगा यहाँ पे जेड माइनस एक्स, ये हो जाएगा u plus A Z minus का ए, यहाँ पे हो जाएगा एक्स माइनस का वाई। चलो भाई मल्टीप्लाई करते हैं इसको। ओपन करा ब्रैकेट को और ज्यादा, ठीक है। So U Y plus A X Y minus का ए वाई माइनस का यू जेड माइनस का ए एक्स जेड प्लस का ए जेड। ये हो गया, पहले वाई से मल्टीप्लाई किया फिर जेड से किया, plus U Z plus A Y Z minus का ए जेड, फिर एक्स से मल्टीप्लाई किया माइनस का you x minus का A X Y minus minus plus का ए एक्स हो गया। अब plus U X plus A X Z minus का ए एक्स, अब माइनस का यू वाई माइनस का ए वाई जेड प्लस का ए जेड। आओ जरा जो कटता है उसको काटते हैं। क्या क्या कट रहा है यहां से उसको काटते चलेंगे भाई साहब। सर ए जेड से प्लस का ए जेड, देखो यहां प्लस का ए जेड है, ये माइनस का ए जेड मर गया, सही है, बहुत बढ़िया। फिर प्लस के ए जेड से माइनस का ए जेड मर गया, कहीं और भी आएगा क्या ए जेड?
अरे यार क्या कर रहा हूं मैं, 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 क्या कर रहा हूं, इट्स वाई। अब सही है, अब काटते हैं। हाँ जी, सो प्लस का ए वाई, कहीं पे माइनस का ए वाई दिख रहा है, ये दिख रहा है सर माइनस का ए वाई, माइनस का ए वाई जेड, क्या कहीं पे प्लस का ए वाई जेड दिख रहा है, प्लस का ए वाई जेड, माइनस का ए वाई जेड, माइनस का यू वाई, कहीं प्लस का यू वाई दिख रहा है, वो दिख रहा है सर प्लस का यू वाई, माइनस का ए एक्स, प्लस का ए एक्स, प्लस का ए जेड एक्स, प्लस का ए जेड एक्स, माइनस का ए जेड एक्स, प्लस का you x, minus का you x, minus का ए एक्स वाई, प्लस का ए एक्स वाई, माइनस का ए जेड, प्लस का ए जेड, प्लस का यू जेड, माइनस का यू जेड। पूरा सॉल्व किया, जीरो आंसर। सही है, पूरा सॉल्व किया, दिमाग लगाया, एंड यस इतनी मेहनत करके आंसर जीरो आया। So yes, zero is absolutely correct answer here, तो ऑप्शन भी आपका सही हो जाएगा। अच्छा सवाल था, नोट कर लीजिए जल्दी से। किया नोट सभी ने, कर लिया नोट, बड़े आगे। लो भाई ये भी नोट करो, ये भी कर लिया है नोट सभी ने, पक्का, वेरी गुड। तो यहां पे हमारी जो DPP है बेटा वो हो जाती है समाप्त। अगर आपको लगता है कि सर मुझे कोई क्वेश्चन दोबारा देखना है तो आप एक काम कर सकते हो, वेबसाइट पे जाइए। वेबसाइट पे जाने के लिए क्या करना है, गूगल पे जाना है, W W W dot magnetbrains dot com search करना है। सर्च करने के बाद आपको आना है iit jee डिपार्टमेंट पे। आप iit jee डिपार्टमेंट पे आएंगे तो यहाँ पे आपको मेरे लेक्चर्स मिल जाएंगे। आप इन लेक्चर्स को क्लिक कीजिएगा तो एक और पेज खुलेगा जिसमें बड़ी सी फोटो लगी होगी मेरी। नीचे यहाँ पे सारे लेक्चर्स हमने सीक्वेंस वाइज अरेंज करके रखे हैं, जैसे कि लेक्चर नंबर वन, फिर उसका DPP वन और उसका सॉल्यूशन, फिर लेक्चर टू DPP उसका सॉल्यूशन। ऐसा करने से आपको क्या है, इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। वहां जाके DPP ढूंढ रहे हो, कहां जाके DPP ढूंढ रहे हो, मत ढूंढो। DPP सारी यहां मिल जाएगी, सॉल्यूशंस उनके सारे यहां मिल जाएंगे, सारे लेक्चर्स यहां पे मिल जाएंगे, वो भी सीक्वेंस में अरेंज है, लेक्चर वन, लेक्चर टू, लेक्चर थ्री, पूरा प्रॉपर फॉर्मेट में। ये सारी के सारे लेक्चर्स आपके लिए फ्री रहेंगे। कभी ऐसा नहीं होगा बेटा दो लेक्चर देखने के बाद आपसे कोई बोले कि भाई सब्सक्रिप्शन ले लो तो आपको तीसरा लेक्चर देखने को देंगे, नहीं, ये सारे लेक्चर्स आपके लिए फ्री है। जितने बार देखना है उतने बार देखिए, जब देखना है तब देखिए, कितने फ्रेंड को भी रिकमेंड कर दीजिए, बेस्ट रहेगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें कहां मिलेगी आपको, वेबसाइट पे मिलेगी। तो वेबसाइट पे जाने के लिए तरीका क्या है, गूगल पे जाना है, W W W dot magnetbrains dot com.
ठीक है, चलो भाई, इसके अलावा जो है वो ये बात है कि भाई जाने से पहले ये तीन छोटे से काम जो तुम हमेशा करते हो वो ये है कि अगर नए हो चैनल पे, वो लाल बटन दबा लो, उसके बगल का जो घंटा है उसको बजा दो, सो that कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो। अपार्ट फ्रॉम this session अपने भाई बंधु सखा सहेली तक जरूर पहुंचाना है, उनको बोलना है जाके कि भाई magnet brains पे IIT JEE की एक धमाकेदार शुरुआत हो चुकी है, तो अब इधर उधर मत भटको, पढ़ाई कर लो आके यहाँ पे, ठीक है। और सेशन अगर पसंद आया तो लाइक जरूर कर देना। और बस इतनी सी बातें थी हमारे इस DPP के सॉल्यूशन की। मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए। All the very.